आ, नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को लेके भौतिक विज्ञान जनरल साइंस के क्वेश्चंस और साथ में आज हम पढ़ेंगे मात्रक के बारे में। भौतिक विज्ञान में जो मात्रक हैं जिसे संख्या के रूप में प्रकट किया जा सके उसे राशि कहते हैं, जैसे आयु, लंबाई, भार आदि। बाकी के नियमों को जिन राशियों के पदों में व्यक्त किया जाता है उन्हें भौतिक राशियां कहते हैं। भौतिक राशि राशियां दो प्रकार की होती हैं, जिसमें मूल भौतिक राशि और साथ में ड्राइव Physical यूनिट व्युत्पन्न भौतिक राशियां, फंडामेंटल Physical क्वांटिटी और derived physical quantity and derived physical quantity. मूल भौतिक राशियां जिन्हें बिना किसी दूसरी राशि की सहायता से परिभाषित किया जा सकता है, जैसे द्रव्यमान, लेंस दैट इज लेंस, लंबाई, समय, विद्युत धारा आदि। व्युत्पन्न भौतिक राशियां जिनकी ड्राइव्ड Physical क्वांटिटी वो राशियां जो मूल भौतिक राशियों के पदों से परिभाषित की जाती हैं, जैसे चाल, संवेग, पृष्ठ तनाव, दाब इत्यादि। भौतिक राशियों को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, सदिश राशियां और अदिश राशियां। तो ये कई बार, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सी सदिश राशि है। तो वो राशियां जिनमें परिमाण, परिणाम के साथ साथ दिशा भी होती है, सदिश राशियां कहलाती हैं। जिसमें आप देखें उसमें एक वेक्टर यानी कि दिशा, दिशा के साथ साथ वहाँ पे, वहाँ पे परिमाण, परिणाम भी दिया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बल है, वेग है, वेलोसिटी, और वेलोसिटी में आप देखें कि यहाँ पे इसके, इसके साथ साथ यहाँ पे डायरेक्शन भी होती है, संवेग, क्षेत्रफल, त्वरण इत्यादि। तो हम, हमें ये याद रखने की ज़रूरत है कि सदिश राशियाँ जिनमें दिशा होती है और साथ में परिणाम भी होता है उन्हें हम सदिश राशियाँ कहते हैं। आगे है अदिश राशियाँ। अदिश राशियाँ स्केलर क्वांटिटीज़, वो राशियाँ जिनमें केवल परिणाम होता है, जिनमें केवल परिणाम होता है उन्हें हम स्केलर क्वांटिटीज़ या अदिश राशियाँ कहते हैं। द्रव्यमान, घनत्व, विद्युत धारा, चाल, आयतन, ताप इत्यादि। आप देखेंगे दोस्तों ताप का कोई दिशा नहीं होती, द्रव्यमान की दिशा नहीं होती, घनत्व की दिशा नहीं होती और इसी तरह चाल की भी कोई, स्पीड की भी कोई दिशा नहीं होती। तो अब बात आती है मात्रक की। मात्रक जो है किसी राशि का माप करने के लिए उसी राशि के निश्चित परिणाम, परिमाण को माना जाता है, उसे नाम दे दिया जाता है, इसी को उस राशि का मात्रक भी कहते हैं। यानी कि किसी राशि को मापने के लिए उस राशि के निश्चित परिमाण को मान लिया जाता है और उसे हम मात्रक कहते हैं।
किसी राशि को उसके मात्रक से तुलना करने की क्रिया को मापन कहते हैं। किसी राशि को उसके मात्रक से तुलना करने की क्रिया को हम मापन कहते हैं। तो मापन ये होता है, जैसे आप किसी वस्तु को मापते हैं तो उसके मात्रक से तुलना की जाती है और उसे मापा जाता है। जैसे किलोग्राम में दो किलोग्राम है, दस किलोग्राम है, लेंथ में दो मीटर है, दस मीटर है, इस तरह बताया जाता है। मात्रक दो प्रकार के होते हैं, मूल मात्रक फंडामेंटल यूनिट्स और साथ में व्युत्पन्न मात्रक यानी कि ड्राइव यूनिट्स, साथ में होते हैं ड्राइव यूनिट्स। तो आप देखें ये ड्राइव यूनिट्स जो हैं, मूल मात्रक जो हैं वो बे फंडामेंटल यूनिट्स जो हैं उनकी संख्या रहती है सात। जैसे मूलभूत भौतिक राशियों के मात्रक को मूलभूत मात्रक कहते हैं, जैसे द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता, पदार्थ का परिमाण आदि के मूल मात्रक कहते हैं। और उसके बाद है नंबर दो पे व्युत्पन्न मात्रक यानी कि ड्राइव्ड यूनिट। मूलभूत मात्राओं की सहायता से व्युत्पन्न मात्रक प्राप्त किए जाते हैं, किए जा सकते हैं। और मूल, या अगर हम शॉर्टकट में कहें, मूलभूत मात्रक के अलावा सभी मात्रक व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं, कहलाते हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि मूल मात्रक फंडामेंटल यूनिट्स से अन्य जितने भी यूनिट्स हैं उन्हें ड्राइव किया जा सकता है, उन्हें बनाया जा सकता है। अब दोस्तों बात आती है मात्रक क्यों ज़रूरी है। तो मात्रक, उससे पहले हम बात करें तो दो पूरक मात्रक भी यहाँ कहा जाते हैं, प्लेन एंगल, तली कोण का मात्रक और घन कोण यानी कि सॉलिड एंगल। तो बात आती है कि मात्रक क्यों ज़रूरी था और इसे किस प्रकार लोगों ने इसे अपनाया। तो सबसे पहले हम बात करें भौतिक राशियों के मापन के लिए चार पद्धतियां प्रसिद्ध हैं, <clears throat> जिसमें C G S centimetre, gram second, P F F P S foot pound second, M K S metre kilogram second. तो उसके बाद उन्नीस सौ सतासठ में S I system international drive system international अंतर्राष्ट्रीय मापतोल के लिए स्वीकार किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि जब पूरे विश्व में ट्रेडिंग या व्यापार को बढ़ावा देने के लिए और उचित मापदंडों को लाने के लिए, पारदर्शिता लाने के लिए इसका प्रयोग किया गया, जिसमें जैसे लंबाई है, अगर हम मान लो भारत में हैं, अगर हम मान लो भारत में हैं तब भी हमें, अगर हम भारत में हैं तब भी हमें यहाँ पे हम 10 मीटर की रोड गोल्ड की मान लो अमेरिका भेजते हैं तो वहाँ भी वही मेजरमेंट अपनाया जाएगा और इस तरह ट्रेड करना आसान हो जाएगा। किलोग्राम की बात करें, किलोग्राम है, समय सेकंड है, यहाँ पे देखें फंडामेंटल यूनिट्स में लेंथ का मीटर है, द्रव्यमान का किलोग्राम है, समय का सेकंड है, विद्युत धारा का एम्पियर है, ताप का केल्विन है, ज्योति तीव्रता का कैंडेला है, पदार्थ की मात्रा का मोल है। अमाउंट ऑफ ए सब्सटेंस एक में रहता है छः दशमलव जीरो दो दो इंटू मल्टीप्लाई टेन की पावर ट्वेंटी थ्री। ये दस, ये सॉरी सात फंडामेंटल यूनिट्स हैं।
जो कि प्रयोग में लाए जाते हैं और इन सभी की, इन सभी की सहायता से, इन सभी की सहायता से हम अन्य ड्राइव्ड यूनिट यहाँ से बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल समतल कोण, ये भी ड्राई, ये पूरक कोण है जैसा हमने पीछे पढ़ा। ठोस कोण, रेडियन, ये भी हमने पढ़ा। लेकिन इसके आगे जैसे हम बात करें, ध्वनि तीव्रता डेसिबल है, लेंस की क्षमता डायोप्टर है, कार्य ऊर्जा का बल न्यूटन है, शक्ति का मात्रक वाट है, विद्युत धारिता का फैराडे है, प्रकाश तरंग दैर्ध्य का अंगस्ट्रॉम है, एंगस्ट्रॉम है। और इसी तरह हम कुछ यहाँ पे मात्रक पढ़ते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते रहते हैं। आवृत्ति का एसआई मात्रक है हर्ट्ज, एच जेड से भी हम इसे लिखते हैं। बल का एसआई मात्रक न्यूटन है, एन से हम इसे लिखते हैं। दाब प्रतिबल, आपको पता है दाब फोर्स ऑफ ऑन एरिया, ये जो रहता है पी ए के इसमें रहता है। और उसी तरह हमारे पास ऊर्जा, कार्य, ऊष्मा, ये कई बार आता है। तीनों का जो मात्रक है वो ज़्यादातर जूल, इन तीनों का मात्रक जूल होता है। शक्ति की ऐसा इकाई, शक्ति का मात्रक वॉट है। विद्युत की मात्रा विद्युत आवेश, इसका एसआई जो मात्रक है वो है कूलम। और विद्युत विभव विभवांतर का एसआई मात्रक है वोल्ट। धारिता का एसआई मात्रक, जैसे हम धारिता का एसआई मात्रक जो है वो है फैराडे। विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक है ओम। धारित चालकता का एसआई मात्रक है सीमेंस। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक है वेबर। चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक है टेस्ला। क्योंकि ये क्वेश्चन तीनों जो चुंबक के रिलेटेड हैं, ये कई बार क्वेश्चंस पेपर में आते हैं और वहाँ पे लोग दुविधा में पड़ जाते हैं। तो प्रेरक तत्व का एसआई मात्रक है हेनरी। ये तीनों मात्रक भी इंपॉर्टेंट हैं। रेडियोधर्मिता का एसआई मात्रक बेक्वेरेल है। विशिष्ट गुप्त ऊष्मा का एसआई मात्रक जूल प्रति किलोग्राम है। ऊष्मा धारिता का एसआई मात्रक जूल प्रति केल्विन है। विद्युत क्षेत्र की शक्ति का एसआई मात्रक वोल्ट प्रति मीटर है। इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ें। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जैसे हम कुछ क्वेश्चंस यहाँ लेके आए हैं, इनकी संख्या लगभग 65 है। आकाश का रंग नीला किसके कारण दिखाई देता है? लघु तरंग दैर्ध्य के प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। वस्तु की मात्रा बदलने पर आवर्तित अपरिवर्तित रहता है, यानी परिवर्तित नहीं होता है। घनत्व एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है? ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो एक मिलीमीटर। डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो वातावरण में ध्वनि के लिए हम यूज करते हैं डेसिबल। द्रव्यमान कौन सी राशि है? द्रव्यमान अपने आप में, जैसा हमने वहां पे पढ़ा था अभी अदिश और सदिश में, तो जिसमें सिर्फ परिमाण है उसे हम अदिश राशि कहते हैं।
वेग कौन सी राशि है? वेग एक अदिश, सदिश राशि है, क्योंकि यहाँ पे ये दिशा के साथ यहाँ पे परिमाण भी होता है। शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु का त्वरण हमेशा समान रहता है। एक समान वृत्तीय गति में चार अचर वेग चर रहते हैं, चाल अचर वेग चर रहते हैं। जैसे वृत्तीय गति की हम बात करें तो इसमें जो है चाल अचर है और वेग चर रहता है, यानी चाल स्पीड जो है यहाँ पे जो स्पीड है वो अचर रहती है, लेकिन वेग जो है वो एक समान चर रहता है। रॉकेट का आकाश में ऊपर जाना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो दोस्तों ये मोमेंटम, लॉ ऑफ मोमेंटम, तो इसमें आप देखें संवेग संरक्षण के ऊपर आधारित रहता है। खाना पकाने के बर्तनों के नीचे का हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है? क्योंकि काली स्याही ऊष्मा को आसानी से अवशोषित कर लेती है, इसलिए खाना बनाने के बर्तन नीचे से काले होते हैं। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो ये न्यूटन के तृतीय नियम के कारण संभव है। अगला प्रश्न है, न्यूटन की गति का प्रथम नियम कहलाता है। तो न्यूटन की प्रथम नियम जो है वो कहलाता है जड़त्व का नियम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह, डायनेमो ऊर्जा का रूपांतरण करता है जो कि भौतिक यौगिक सॉरी यौगिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो यहाँ पे डायनेमो जो है, उसके बाद है माइक्रोफोन का ऊर्जा का रूपांतरण ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में। सौर सेल बनाए जाते हैं गैलियम और सिलिकॉन से। गहराई बढ़ने पर द्रव का प्रभाव दाब बढ़ जाता है, गहराई बढ़ने पर द्रव का दाब जो है बढ़ जाता है। बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ने पर बर्फ का गलना क्या होता है, घटता है कि बढ़ता है? तो दोस्तों वो घटता है। जब आप स्केटिंग करते हैं तो आपको पता लगेगा कि वो घटता है। ऊंचाई पर चढ़ता हुआ व्यक्ति आगे की ओर झुकता है क्योंकि स्थायित्व बढ़ाने के लिए। अगला है, एक गिलास में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाए तो पानी का तल जो है वो अपरिवर्तित, तो वो अपरिवर्तित रहता है। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुणा दस की शक्ति पंद्रह मीटर। पृथ्वी के तल का पलायन वेग है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? वो स्थितिज ऊर्जा है। झूला झूलती कोई लड़की अगर खड़ी हो जाए तो दोलन का आवर्तकाल क्या हो जाता है, बढ़ता है कि कम हो जाता है? तो वो कम हो जाता है। पानी का घनत्व अधिकतम होता है तो पानी का अधिकतम घनत्व ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर होता है। वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं क्योंकि सतह के तनाव के कारण, यानी सरफेस टेंशन की वजह से वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं। ध्वनि की तरंग प्रकृति होती है तो ध्वनि की तरंगों की प्रकृति जो है वो अनुदैर्ध्य है और इसमें हम देखें तो निकट आती किसी रेलगाड़ी की सीट की आवृत्ति या क्षीणता बढ़ती जाती है, ऐसा किस कारण होता है? ये होता है दोस्तों डॉपलर प्रभाव के कारण। हम आपको बता दें ये सारे क्वेश्चंस किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं और वहीं से ये लिखे गए हैं। सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है, तो जो सोनार सिस्टम है नाविकों के द्वारा वो यूज़ किया जाता है। ध्वनि तरंगें किस कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं? तो दो ये करती हैं परावर्तन के कारण। रेडियो का समस्वरण स्टेशन उदाहरण है अनुनाद का, ये है अनुनाद। राडार कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? ये आधारित है रेडियो तरंगों का परावर्तन। ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है ठोस में। वायु में ध्वनि का वेग ताप के घटने से घट जाता है। वायु में ध्वनि का वेग जो है ताप के घटने से घट जाता है। स्त्रियों की आवाज़ पुरुषों की आवाज़ के किस कारण पतली होती है? क्योंकि स्त्रियों की ध्वनि का तारत्व अधिक होता है, इसलिए उनकी आवाज़ पतली होती है। श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति क्या रहती है? तो जो हम सुन सकते हैं उसकी जो रेंज है 20 हर्ट्ज के नीचे ये अवश्रव्य है और बीस हज़ार हर्ट्ज के ऊपर जो है वो पराश्रव्य है। तो इसके बीच 20 से लेके बीस हज़ार के बीच हमारी स्वर्ण शक्ति है, श्रवण शक्ति है, तो ये है श्रव्य परिसर। आवृत्ति का मात्रक है हर्ट्ज। बहुत बार ये क्वेश्चन पेपर्स में आ चुका है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार पेपर में आ चुका है। वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। मानव शरीर का तापमान स्केल पर अठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट सेल्सियस स्केल पर ये कितना होता है? सैंतीस डिग्री। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। किस तापमान पर सेल्सियस फ़ारेनहाइट तापमापियों के एक समान होंगे? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माइनस फोर्टी डिग्री, आप याद रखें माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पर ये जो है तापमान जो है वो समान होता है। किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? किसी वस्तु का ताप उसके अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा का सूचक है। जब किसी वस्तु में ताप किया जाता है तो उसके अणुओं की गति बढ़ जाती है, जिसके कारण वहाँ पे उसके ताप का गति बढ़ने के कारण अणुओं में वहाँ उस वस्तु में ताप उत्पन्न होता है। जल को जीरो सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस गर्म किए जाने पर उसका आयतन क्या होता है? तो सबसे पहले ये घटता है और बाद में फिर बढ़ जाता है। न्यूनतम संभव ताप जो है वो माइनस दो सौ तिहत्तर सेल्सियस माना गया है। और अगर बात हम करें किसी झी, झील की सतह का पानी जमा हुआ है, उस झील के अधः स्थल में जल का तापमान क्या होगा? तो उसका जो तापमान है वो है चार डिग्री सेल्सियस। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि क्वथन अधिक ताप पर होने लगता है। उबलते हुए जल की अपेक्षा भाप के जलने से अधिक कष्ट होता है क्योंकि उबलते जल की अपेक्षा भाप की गुप्त ऊष्मा अधिक होती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आया है कि उबलते पानी की अपेक्षा भाप से व्यक्ति ज़्यादा जलता है या कोई जानवर को इससे ज़्यादा जल सकता है। बर्फ़, बालू, पानी, लोहा में से किसकी विशिष्ट ऊष्मा सबसे अधिक है? तो सबसे ज़्यादा विशिष्ट ऊष्मा जो है पानी की। ठोस कपूर से कपूर जो वाष्प बनने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं, यानी कि सब्लिमेशन। ये है ठोस में से, ठोस से सीधा डायरेक्ट ये बदल जाता है गैसीय स्टेट में, तो इसे हम बोलते हैं सब्लिमेशन और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्मस फ्लास्क में ऊष्मा का क्षय रोका जा सकता है संवहन से, विकिरण से और चालन से, तीनों से हम इसे रोक सकते हैं। इसलिए उसमें कोई भी जो द्रव्य रहता है वो अपनी ऊष्मा को बनाए रखता है काफ़ी लंबे समय के लिए। अगला क्वेश्चन है, कौन सा द्रव ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो द्रव फॉर्म में आप देखें तो ये है पारा। पारा लिक्विड फॉर्म में रहता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में आ चुका है। अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, ये नियम, ये नियम जो है ये किरचॉफ ने, किस किरचॉफ का है कि अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक भी होते हैं। निकट दृष्टता से पीड़ित लोगों को इसका प्रयोग करने की सलाह दी जाती है, तो that is concave lens, अवतल लेंस, जिसके जो बीच में पतला और साइड से उभरा होता है। एक प्रकाश वर्ष की किसकी एक यूनिट है? तो वो है दूरी की। प्रकाश वर्ष से दूरी का एक यूनिट है। जीवाश्म जीव, जीवों की आयु की गणना तकनीक किसके द्वारा होती है? रेडियो कार्बन काल के कारण सी फोर्टीन का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। प्रकाश का वेग अधिकतम होता है निर्वात में, यानी कि वैक्यूम में। यहाँ प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है। प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ, विद्युत चुंबकीय। प्रकाश तरंग जो है वो अनुप्रस्थ है। माध्यम में तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति होती है अपरिवर्तित। अगर मान लो तापमान, माध्यम में कोई तापमान है उसमें वृद्धि के साथ प्रकाश की गति जो है अपरिवर्तित रहती है। प्रकाश की गति जो है वो तीन गुणा दस की शक्ति आठ मीटर प्रति सेकंड है। ये क्वेश्चन बहुत बार पेपर में आ चुका है। रेगिस्तान में मृग मृत्तिका जैसी घटना का कारण है प्रकाश का अपरिवर्तन, यानी कि प्रकाश के अपरिवर्तन के कारण दूर से ही हमें रेगिस्तान में पानी जैसा दिखाई देता है। आकाश का रंग किस कारण नीला दिखाई देता है? Due to scattering of light, प्रकीर्णन के कारण। ये दोनों क्वेश्चन जो हैं यहाँ ये भी इंपॉर्टेंट हैं। भौतिक राशियों को कितने वर्गों में बांटा गया है? दो। ये हमने अभी पढ़ा, scalar quantity and vector quantities. आगे है, भौतिक राशियों को किन दो वर्गों में बनाया गया है। तो बनाया गया है अदिश राशि और सदिश राशि। जिन भौतिक राशियों में केवल परिमाण होता है उन्हें हम अदिश राशि कहते हैं, ये अभी हमने पढ़ा। और भौतिक अदिश राशियों के उदाहरण कौन से हैं? द्रव्यमान, घनत्व, ये विद्युत धारा, समेत चाल, आयतन इत्यादि। वो भौतिक राशियाँ जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है, जो योग के निश्चित नियमों के अनुसार जोड़ी जाती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें हम सदिश राशि कहते हैं। सदिश राशियों के उदाहरण हैं वेग, विस्थापन, बल, संवेग, त्वरण, आघूर्ण इत्यादि। एसआई के दो संपूर्ण मात्रक कौन से हैं? रेडियन और स्टेरेडियन। दूरी को मापने वाली सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? पारसेक। तो खगोलीय एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स जो हैं इसमें यूज़ किए जाते हैं और प्रकाश वर्ष, ये दोनों जो हैं दूरी के लिए काम में लाए जाते हैं। नमस्कार। तो दोस्तों, इसके साथ आपका धन्यवाद है। और हम अच्छे से अच्छा क्वेश्चंस भौतिक विज्ञान में भी आपके लिए लेकर आएंगे। तो इसके लिए आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें और कमेंट करें जिससे हम और ज़्यादा आपके लिए वीडियो बना सकें जो आपके लिए उपयोगी हों। राम।